श्रीयकाल जी मैं हाँ डॉक्टर गगन प्रीत को और ते तुसी वेख रहे हो पंजाबी आयववेदिक रसुई असी एस रसुई दे विच हमेशा सिहत मन रेसिपीज बारेगाल कर दे हाँ ते अजकल जी में दा मौसम चाल रहा है एसी मौसम दे अनुसार तुसी अपनी पूरे दिन दी डाइट किस्तना प्लान कर सकते हो ते अपने पूरे परिवार नो कि में स्वस्त रख सकते हो आओ जान दे हाँ थोड़ा बहुत छिलका इस रेसिपी विच चल भी जाएगा असी सॉफ दा पाउडर लेना है लागपग ती ग्राम ते मसाले लेने हन थोड़े जी अपने स्वाद अनुसार जिवें की थोड़ी बहुत काली मिर्च ते हरी इलाइची सब तो पहला असी इना चीज़ा नो ड्राइ रोस्ट करना है मखाने आनो सब तो पहला पुन लवांगे ए हलके हुन्दे हन बिना क्यों तो असी इना नो पुन्ना है लगा तार चलौन दे हुए पुन्ना गे तिन चार मिंट दे विचे कुरकुरे ते क्रिस्पी हो जानगे इना दे अंदर कैल्शिम ते मेगनी पुन्ना गर्ण दे याँ जानगे ता बर्फीदा टेस्ट होर भी ज्यादा स्वाध हो जाएगा छोले आइरन रिच हुन्दे हन ते होर बहुत सारे अंटी आक्सिदेंट्स नूट्रियंट्स आन्नू छोलेया तो मिल जान्दे हन पच्चन विच यह वी हलके हुन्दे हन इस करके किसे न किसे तरह सानुए न दी वर्तों जरूर करनी चाहिए हैं। इसे दे अंदर असी सौफदा पाउडर ते मगज भी पाद यांगे। इना दोमा चीजानू ता बस असी एक मिंठी रोस्ट करना है, बेशक गैस बंद करके ही रोस्ट कर लवो। क्योंकि गरम छोलेयां दे विच ए दोनों चीजान बहुत असानी नल पुन्या जान गियां। कर सकते हो। डाइबेटेस दे रोगी इस पाउडर नू एकद्दा चमच अपनी सबजी विच मिक्स करके या फिर रोटी दे आठे विच मिक्स करके ले सकते हन। डेट सो ग्राम नाप के असी ए पाउडर ले लेया। कोशिश करो कि लगपक सौ ग्राम की ओता असी जरूर ले लेये। ते ओस्ते विच असी इसनों पुन्य लवांगे। ये पाउडर ड्राई है। जे असी रुखा खामांगे ता ज्यादा ड्राइनेस कर सकता है। एसे करके या ता सबजी आच पाके खामांगे ती या फिर इसता कुछ मिठा बना लवांगे। खीर या परशाद भी बनाया जा सकता है। इसनों असी वध्या त्रीके नल पुन्य लेना है। ये आईरन कैल्शिम ते प्रोटीन रिच है। बहुत ही ज्यादा ताकत देन वाला है। ते मास पेशिया नों मजबूत करन वाला है। बच्चया लई भी बहुत ज्यादा हेल उन्तो बाद असी कुछ देर सिम गयास ते पांच मिंट होर पकाल मांगे। कोई एक तार या दो तार दी चाशनी ने बस मिठे नू चंगी तरा पकाल मांगे। तुसी चाहो ता शक्कर दा इस्तिमाल भी कार सकते हो। असी एस मिश्रन देविच पादेना है। इस पाणी ते जिवें परशाद बंदा है बिल्कुल उसे तरह हैं त्यार हो जाएगा। जदो इहें कडाई नू पूरी तरह चाट देवें ओनी देरता केस नू पुन्ना है। अखीर ते एककद्दा चंबच की होर पाद यांगे। तांकि इस ते वें शाइन आजावे ते वधिया त्रीके नल रोस्ट हो जावे। होन असी एक थाली ले लमांगे ते थाली नू असी उल्टा कारके एस दे उपर बटर पेपर राख लमांगे। बटर पेपर राखके थोड़ा जकी ओनाल उस नू चोपड लेना है। जिस डो नू असी त्यार कीता है उस दा पेड़ा बना लेगी। जड़ी काली मिर्श भी आपपा सकते हां। होन ए बहुत जल्दी त्यार हो जानदा है। नाल ही असी पिज्जे होई ड्राइफ फ्रूट्स ले लमांगे। स्वेर दे लई मॉर्निंग टी जेड़ी की सब तो ज्यादा है त्यार है। पिज्जे होई नट्स दे नाल जे त प्राइ करनी चाही दी है तो हानो बहुत पसांद आएगी। होन असी नाश्ते दी त्यारी कर दे हां। जे तुसी एक हैल्दी नाश्ता बनाओना चौन दे हो तस आनो कनक दी आटे तो कदी-कदी वक्रा आटा भी वर्तना चाही दा है। मैं एथे जवार दे आटे दी रो प्रायम रवे। बस फिर असी वेल के इस दिया रोटियां बना सकते हां। तुसी चाहो ता इस दा प्रॉंठा भी बनाया जा सकता है। जवार दा आटा भी एक मिलेट ही है ते ए ठंडी तासीरदा हुन दा है। गर्मी दे मौसम विच ए बहुत ताकत देन वाला है। शू वडिया क्यों पाके ते शक्कर पाके असी चूरी बना सकते हां। ए चूर्मा लडु भी बहुत पॉश्टिक है। इना नो भी असी लुण्च बॉक्स विच वी दे सकते हां। ते बच्च्या नो किसे टाइम दिते जा सकते हां। एस रोटि दे नाल असी जड़ी सबजी त्यार करांगे ओ है उबले होई छोल्यां दी सब्जी एस ते लिए प्याज शिम्ला मिर्च ते टमाटर ले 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 आ है। इना सब्जिया नो असी जीरा ते राई पाके थोड़ा जया पकाल लवांगे। इदर एक मसाला त्यार कर लेंदे हां। जिस ते विच गरम मसाला अगली खास रेसिपी त्यार कर दे हां। इस ते लिए एक कॉली मखाने ते थोड़े जे मगश लए हां। इना सारिया चीजां दे बराबर ही अपा मिश्री लए लवांगे। असी क्यों लए लेना है एक पैन दे विच ते ओस दे विच छोले ते मखाने रोस्ट कर लेने हां। मगज सॉफ ए सारिया चीजां वी रलाल मांगे। थोड़ी बहुत काली मिर्श भी तुसी चाहो ता पा सकदे हो। इस ता पाउडर कर ल बनान दा मन करें तक केवल तुली होई मूंग दाल ही लओ क्योंकि ये पचन विच काफी हलकी हुंदी है। इस तो इलावा दाला सानू नहीं लैनिया चाही दिया। कई वर सबजी नहीं हुंदी ता एही दाल दी वर्तो करो। तो के असी दाल नू कंटा डेड प्योंके र आप चटनी नाल वी रोटी खा सकते हैं। थोड़े जे इस ते विच अनार दे दाने पा देते हैं। जेड़े की पेट लई वी बहुत ज्यादा वदिया हुंदे हैं। स्वाध अनुसार आप नमक पा देंगे ते थोड़ी हरी मिर्श वी तुसी इस ते अंदर पा सकते हो दोना नो मिला के असी गुन लमांगे। कदी वी बहुत ज्यादा आटे आपस विच मिक्स ना करो। वद तो वद आपस दो आटे ले लमांगे। ता उस दे नल रोटी बनाउनी थोड़ी सुखी हो जान दी हैं। ते रोटी ज्यादा ड्रा ते सुख्य भी नहीं बंड़ इस तरह दी रोटी दा ग्लाइसेमेक इंडेक्स लो हुंदा है इस करके ए डाइबेटीज दे रोगियां लई वी वद्या हुंदी है। ते प्याजा नू चंगीत्रा पका के थोड़ा पुन लेना है। टमाटर लेने हन ते टमाटरा दी प्योरी बनालवांगे चाहो ता तुसी नाल हरी मिर्च भी पीच सकदे हो। थोड़ा जा बदल में तरीके नाल दाल नू बनालवांगे ता दाल सार्या नू स्वाद लग दाल नू असी पहला ही प्योंके रख्या है इस कारके बहुत जल्दी पक जाएगी। पानी भी बहुत थोड़ा पॉणा है क्योंकि असी दाल नू सुक्का बनावांगे ते एस नू असी हुण पका लेना है टक के पककन दे आंगे जिननी देर तक दाल नू पकनते टाइम लगेगा ओनी देर तक अप़ फुल्केवी बना लेने हैं ए डाल दी सब्जी चटनी ते रोटी नल काफी स्वाख लग दी है ब्रेकफस्टे लंच विच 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 बनाया जा सक्था है पर जे रात नू कदि दिल करे ता एही डाल सब तो बह बहुत पसांद आया होएगा जे असी अपने पोजन विच एसतना पॉष्टिक थालियां त्यार करांगे पॉष्टिक पोजन त्यार करांगे तस आनू किसे दवाईदी लोड नहीं पएगी असी अपने पोजन तो ही हार तरह दे विटामिन्स ते अंटी ऑक्सिदेंट्स ले प्राइगी फिर मिलांगी किसे होर नमी जानकारी नाल ता तक लई सच्रियकाल